ब्रॉडवे तो हडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा अकीकत दी उडान पहले नहीं बन सका इस अपडेट में कैनडा के अंदर जो एक law है i.e. access to information जिसे हम इंडिया में भी जानते हैं ऐसा ही similar law इंडिया में है जिसे हम right to information act कहते हैं इस act के अंदर हम कोई भी public domain के उपर जो information है, जो government departments की information है हम उसे retrieve कर सकते हैं हम उसे ले सकते हैं सरकार से, so ये rights Canada में भी हैं, अब इनी rights को IRCC भी implement करने जा रही है, because जो अगर आप news पढ़ेगे, मैं उसका link भी नीचे दूँगा, IRCC रे ये कहा कि हमारे पास जो request आती है, इसकी access to information act के अंदर, वो जो request हैं, वो पिछले 3 साल में तकरीबन double हो चुकी हैं, मतलब वो पहले 60,000 के आसपास आती थी, अब तकरीबन 1,32,000 से उपर, request हैं उन्हें receive हो रही हैं, तिल 2019 का data उन्होंने दिया, बीचिक इसका भी नहीं दिया, और उसके according ये information, जो request हैं, ये बढ़ती जा रही हैं, और जिसे response करना भी उनके लिए challenging होता है, तो अब वो काफी सारी जो files को लेके updates ज़्यादा तर होते हैं, और ये updates वो अब आपको जो my account portal है, उसके अंदर देने की कोशिश करेंगे, IRCC का कहना है कि हम my account portal को और ज़्यादा strong करेंगे, जिसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा information जो concerned applicant है, उसके पोर्टल में मिल जाए, तांकि वो बार बार हमारे साथ inquiries ना करें, और जो हमारी inquiries हैं वो कम से कम हो, और client को, applicant को अपना status ज़्यादा से ज़्यादा clear हो सके है, कि उसकी present file पे क्या चल रहा है, जैसे कि हम presently जब भी emails करते हैं, या हम calls पे कुछ information लेने की कोशिश करते हैं, तो वो कभी भी आपके profiles के related आपको नहीं दी जाती, वो आपको हमेशा general reasons दिये जाते हैं, कि that due to COVID, the working is slow, या कुछ और reasons दिये जाते हैं, बट वो never, कभी भी आपको specific आपके profile की उपर information नहीं दी जाती है, और जो portal में information मिलती है, वो बहुत ही limited होती है, जैसे आपका medical update हो गया, biometric update हो गया, the file is under process, बट बाकी जो उसकी detailed information, जो एक बंदा ढूंडता रहता है, फाइल लगाने के बाद, वो उसे कभी मिल नहीं पाती, तो उसमें से काफी हग तक, जितना हो सकेगा, वो possible information को, client के portal में डाल देंगे, तांकि वो कम से कम inquiries करे, और जादा से जादा अपने status को लेके, उसके पास clarities रहे, तो यह बहुत बड़ा change होगा, आने वाले दिनों में, अगर IRCC ऐसा कुछ करती है, तो definitely बहुत बड़ी relief भी होगी, international students के लिए भी, और also, it is not only for international students, यह जो application implement होने जा रही है, यह सब के लिए होगी, हर visa category के लिए होगी, चाहे वो investor categories है, spouse visas हैं, या और related work visas हैं, या PR वाले हैं, उन सब के लिए यह beneficial होगा, तो यह बहुत बड़ा move IRCC लेने जा रहा है, and it is really commendable की students को इससे बहुत बड़ा benefit होगा, बड़ इसकी अभी तक किसी तरह की timeline उन्होंने नहीं दी है, सो हम अमीद करते हैं कि आने वाले कुछ समय में वो जरूर इसकी कोई ना कोई official announcement करेंगे, यह जो आपका my portal है, वो information से और थोड़ा भर जाएगा, मतलब उसमें और additional information आपके profiles के related आने वाले कुछ समय में आ सकती है, उनकी कोशिश है अगले 5 साल के अंदर इसको और ज़्यादा improved, transparent और accountable बनाना, तांकि आप ज़्यादा से ज़्यादा information ले सकें, आपके पास ज़्यादा information हो, इसके इलावा, इस news के इलावा एक पहले भी आई थी, जिसके उपर मैं शोग नहीं बना सका, बीजीनेस के कारण, कि आपके जो refusals होंगे, उनका भी शायद system जो है, वो आने वाले दिनों में change होगा, और वो जो refusal letters आपको आती हैं, जो की normally अभी specific नहीं होती, उनमें जो reason दिये होते हैं, वो बहुत journal से होते हैं, फिर हमें capes note लेने पड़ते हैं, उसके बाद, उसका real reason find out होता है, तो शायद उसमें भी कोई ना कोई changes आएगा, और उनको और ज़्यादा specific कर दिया जाएगा, जिसके कारण आपसे कम से कम आपको ज़रूरत पढ़े, अपने capes को access करने की, तो ये एक बड़ा benefit आने वाले दिनों में students के लिए हो सकता है, might not be in September, but could be in the next future intakes, but definitely students के लिए बहुत सरा relief होगा, तो बे फिकर होकर Canada के लिए apply करते हैं, because Canada हमेशां बच्चों के साथ खड़ा रहता है, जादा से जादा transparent information वो देने की कोशिश करता है, बट कभी भी किसी भी application की जो information होती है, वो phone पे नहीं दे सकते, because by law उनको नहीं पता दूसरे side phone पे कौन है, so वो उनका best तरीका है, आपके जो portals हैं, उसके अंदर ही उस information को डालना, so आने वाले दिनों में students के लिए और जादा relaxed हो जाएगा, और बे फिकर होके Canada के लिए apply करते रहें, कोई भी doubts हैं, confusions हैं, वो उसके लिए भी आप team को contact करें, और आने वाले June, ये जो month start हो चुका है, इसमें काफी सारी उमीद हैं, कि बहुत सारे unlocks हो जाएंगे, आपके biometrics, medicals, passport stampings, जो चीजें hold हैं, वो unhold हो जाएंगे, और बहुत जल्द उसके बाद जो traveling हैं वो भी start होगी, so September के लिए अगर कोई भी confusion है, doubts हैं, तो team से contact करें, और अपने आपको updated रखें, और timely apply करें, ताकि आप timely results को secure कर सके, नमश्यक्त, नमश्यक्त, जो तोस्त, Broadway Immigration की services लेना चाहते हैं, वो कैसे हमारे साथ contact कर सकते हैं, उसके लिए मैं आपको शुरू में जरूर बताऊंगा, so you just have to follow three steps, a simple three steps, number one, you need to visit our website broadwaystudy.com, number two, you need to fill a form, website पे form होगा, you have to fill your name, number and the country you wish to travel, and number three, अउसके बाद जब आपको शुम्मित करेंगे, you can see our online counselors out there, you can select your counselor by just clicking any one of them, and the video call will start automatically, जैसे ही आप किसी एक counselor के नाम पे click करेंगे, वो video call अपने आप automatically start हो जाएगी, so anywhere from India, outside India, you wish to take a broadway immigration services, you can apply with us online, from your home, from your country, thank you.